अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टेली प्राइम की आज की इस अध्याय में हम बताएंगे मल्टिपल यानी ओल लेजर अकाउंट्स कैसे देखें और उनका प्रिंट कैसे निकालें इस वीडियो में हम आपको तीन चोटे चोटे आप्शन्स समझा रहे हैं पहला है और लेजर अकाउंट्स यदि केसी कारण से आप अपने सभी लेजर की रिपोर्ट को एक साथ देखना चाहते हैं या वर्ष के अंत में आप अपने रिकॉर्ड के लिए सभी लेजर का प्रिंट निकालना चाहते हैं तो ये काम आप और लेजर अकाउंट्स की साहता से कर सकते हैं दूसरा है वन लेजर अकाउंट्स जब आपका कोई कस्टमर उसके और आपके बीच हुए ट्रांसेक्शन्स की जानकारी मांगता है तो उसके लिए आपको उसके लेजर का प्रिंट निकाल कर उसे देना होता है और ये काम आप वन लेजर अकाउंट्स की साहता से कर सकते हैं कई बार अपनी वसूली के लिए या अपने कस्टमर से इसाब कनफर्म करने के लिए अपनी लेजर यानी संट्री डेटर्स ग्रूप के सभी लेजर की रिपोर्ट के प्रिंट निकालने की जरूरत होती है तो ये काम आप ग्रूप अफ अकाउंट्स की साहता से कर सकते हैं आएए देखते हैं कि ये सभी काम किस तरीके से किया जाते हैं अब हैं हम गेटवे ओफ टैली पर हैं यहां उपर टॉप मेन्यू बार में आप प्रिंट आप्शन देख रहे हैं ध्यान रखें ये ओप्शन टैली में काम करते हुए सभी इस्थानों पर मिलता है यानि आप टैली में कहीं भी किसी भी काम के बीच इसकी साहता से प्रिंट निकाल सकते हैं हम इसका शॉटकट आल्टर और पी प्रेस कर रहे हैं यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ दिखाई दे रहे तीनों आप्शन के बारे में हम पिछली दो वीडियो में डीटेल में बता चुके हैं यहाँ हम अदर्स के लिए ओ प्रेस करेंगे यह देखें, Multi Account Reports के अंतरगरत कुछ Reports के नाम दिखाई पड़ रहे हैं इन में से आज हम इन तीन Options पर काम करने वाले हैं यहाँ पर हम आपको एक खास बात बता दें कि Multi Account Reports ऑप्शन टैली के Educational Version में दिखाई नहीं पड़ता यह सिर्फ Licensed Version में ही मिलता है चलिए अब इन Options को एक एक करके समझ लेते हैं पहला है All Ledger Accounts यदि आप अपने सभी Ledgers की Report एक साथ देखना चाहते हैं या उनका Print एक साथ निखालना चाहते हैं तो यह Option selected है हम Enter Press कर रहे हैं यह देखे Print Window आ रही है आगे बढ़ने से पहले हमें इसमें कुछ Configuration करना होगा उसके लिए हम C प्रेस कर रहे हैं यहां Show More पर जाकर Enter Press करें यह देखे पुरी Configuration लिस्ट आ रही है इसमें आपको जो भी Changes करना हो आप Down Arrow से उस पर जाकर Enter Press करके कर सकते हैं सबसे पहले हम Period पर जाकर Enter Press कर रहे हैं अब कहां पर वो Period टाइप करेंगे जिस Period के सभी Legers के Print निकालने हों हम पिछले Financial Year का Period टाइप करके Enter Press कर रहे हैं इसके बाद Print में जो भी दिखाना हो उसे Yes करना होगा और जो नहीं दिखाना हो उसे No रहने दें Show Narration को Yes करने के लिए हम उस पर जाकर Enter Press कर रहे हैं Format of Report को Enter Press करके Detailed कर रहे हैं Show Inventory Details को Yes कर रहे हैं देखें यहां एक Option है Start Each Account on a Fresh Page यदि आप इसे Yes रहने देंगे तो किसी भी Leger का Print समाप्त होने पर दूसरे Leger का Print अगले Page से शुरू होगा कहने का मितलब यह है कि हर Leger का Print नए Page से शुरू होगा अब यदि आप चाहते हैं कि किसी भी Leger की Printing के बाद दूसरे Leger की Printing भी उसी Page से शुरू हो जाए तो आप इसे No कर दें ऐसा करने से Printing में लगने वाले Page कम हो जाएंगे हम इसे No कर रहे हैं अब यहाँ पर एक Option है Print Index Page Also यानी Index Page भी Print करें कहने का मतलब यह हुआ कि आप जो Legers के Print निकाल रहे हैं कि आप उनका Index भी चाहते हैं अगर हां तो इसे Yes रहने दें इसके नीचे है Title यदि आप रिपोर्ट की शुरुवात में कोई Title देना चाहते हैं जैसे हम लिखना चाहते हैं Customer is Always Right तो हमने Title पर जाकर एंटर प्रेस किया और जो Title देना है वो Type कर दिया फिर एंटर प्रेस करके आगे बढ़ जाएंगे यदि आप चाहें तो यहां से सब टाइटल भी बदल सकते हैं हम यही रहने दे रहे हैं और एंटर प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं इसे तरह आप अपनी जरूरत के चाहें तो कर सकते हैं यहां पर हमारा आपसे निवेदन है List of Configuration के सभी Option को अच्छे से समझने के लिए Yes, No करके और यदि किसी Option में कोई Sub Options भी हैं तो उन्हें भी एक-एक करके Try जरूर करें हमें आप कोई Changes नहीं करना है तो अब हम इस स्क्रीन को Accept कर लेते हैं और एक बार प्रिव्यू देख लेते हैं उसके लिए आई प्रेस कर रहे हैं अब इसे जूम कर लेते हैं यह देखे हमने जो पीरियड लेया था उसकी पूरी रिपोर्ट आ रही है हमने टाइटल में जो नाम दिया था वो यहां दिखाई पढ़ रहा है सभी लेजर्स अलफा पेटिकल यानि ABCD के क्रम में आ रही हैं एक लेजर की समाप्थ होने पर उसी पेज पर दूसरा लेजर शुरू हो रहा है यानि यदि आप प्रिंट करेंगे तो दूसरे लेजर की प्रिंटिंग नए पेज से नहीं होगी साथ ही आप देख रहे हैं इसमें नैरेशन्स और इंवेंट की डिटेल्स भी आ रही हैं यदि आप सिर्फ अपने सभी लेजर की रिपोर्ट को एक साथ देख कर कुछ स्टडी करना चाहते हैं तो इस प्रिव्यू की साहता से कर सकते हैं और यदि आप सभी लेजर का प्रिंट लेना चाहते हैं तो दो बार Escape की प्रेस करें फिर P प्रे की प्रेस कर रहे हैं यह देखिए इंडेक्स दिखाई पड़ रहा है इस इंडेक्स पेज का फाइदा यह है कि हम इसकी साहता से यह आसानी से पता कर सकते हैं कि कौन सा लेजर किस पेज पर है याद रखी सभी लेजर की प्रिंटिंग के बाद इंडेक्स पेज प्रिंट हो अब O press करें. अब यहां दिखाई पढ़ रहे One Ledger Account पर जाकर Enter Press करें. List of Ledgers आ रही है. अब आप जिस Ledger का Print चाहते हैं, सर्च बार में उसका नाम टाइप करें और फिर Enter Press करें. ऐसा करते ही Print विंडो आएगी. यहां से आप पहले बताए अनुसार Configure कर सकते हैं और फिर Print निकाल सकते हैं. चलिए अब तीसरा Option, Group of Accounts देख लेते हैं. हम Group of Accounts पर जाकर Enter Press कर रहे हैं. यह देखिए, List of Groups आ रही है. इसमें से आप कोई भी Group सेलेक करके उसके अंतर्गत बने Legers के Print निकाल सकते हैं. इसके अंतर्गत हमें मुख्य रूप से अपनी वस्रूली या Customer से Confirm करने के लिए अपनी लेंदारी यानि की Sundry Datas Group के सभी Legers के एक साथ Print निकालने की जरुरत पड़ती हैं. हम सर्च पार में टाइप कर रहे हैं Sundry Datas और Enter Press कर रहे हैं. यह दिखें, Print Window आ रही है. इसे Configure करने के लिए C Press कर रहे हैं. इस Configuration List में से हम सभी मुख्य बातों के बारे में आपको पहले समझा चुके हैं. यदि आप सिर्फ वसूली के उद्देश इसे Print लेना चाहते हैं, तो पहले बताए अनुसार Configure करके Print ले सकते हैं. और यदि आप Parties से Confirm करने के लिए Print लेना चाहते हैं, तो उसके लिए पहले Configure कर लेते हैं. पहले Period Change कर लें. इसके बाद है Report Type. हम इस पर जाकर Enterpress कर रहे हैं, और यहां से Confirmation of Account ले रहे हैं. Show Narration को Yes कर रहे हैं. Format of Report को Detailed कर रहे हैं. और Show Mode of Payment को Yes कर रहे हैं. अब हम Provide Confirmation Statement पर जाकर Enterpress कर रहे हैं. यदि देखिए Report Details आ रही हैं. इसमें यदि आप कुछ Changes करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं. यहां आप जो भी लिखेंगे, वो Confirmation of Account प्रिंट करने पर उसमें लिखा दिखाई देगा. हमें कोई Changes नहीं करना हैं, तो हम Escape की से वापस पीछे चलते हैं. टाइटल और सब्टाइटल में यदि आप कुछ देना चाहें, तो दे सकते हैं. पार्टी डिटिल्स में आप अपनी जरूरत के अनुसार चेंजिस कर सकते हैं. और सबसे आखिर में हैं Number of Copies. आपको जितनी Copies प्रिंट करने की जरूरत है, वो यहां टाइप कर दें. हम दो टाइप कर रहे हैं. ऐसा करने से हमें एक ही बार में सभी प्रिंट की दो-दो Copies मिल जाएंगी. सभी चिंजिस के बाद हम इस Print Configuration को Accept कर लेते हैं. अब प्रिंट करने से पहले प्रिव्यू देखने के लिए आई प्रेस करें और जूम करें. स्क्रोल करके हम देख सकते हैं कि सभी Confirmation of Account प्रिंट करने पर किस तरह के दिखाई पड़ेंगे. अब यदि आप प्रिंट करना चाहते हैं तो दो बार Skip की प्रेस करके प्रिंट के लिए P प्रेस करें. तो दोस्तों इस वीडियो में हमने बताया टैली प्राइम में Multilager, Single Lager और Group Wise Lager तिपोर्ट प्रिंट करना. आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद. इतना ही प्रेस करें.